Hi everyone, welcome to PSM classes. So आज के न्यूमेरिकल में हमें डिस्कस करना है two point charges of charge value capital Q and small q are placed at distance x and x by two respectively from a third charge of charge 4q. Okay, so हमें सबसे पहले क्या बोला गया है कि एक थर्ड चार्ज है हमारे पास जिस पे कितना चार्ज है, 4q का चार्ज है, और इस चार्ज से x by two and x distance पे, x distance पे और x by two distance पे दो चार्जेस रखे हुए हैं। ओके, सो यहाँ पे हमारे पास टू चार्जेस हैं विच इज़ q जो x distance पे है और एक स्मॉल q charge है जो कि x by two distance पे रखा हुआ है। ओके, इसके बाद हमें बोला गया है all charges being in the same straight line. Okay, तो सेम स्ट्रेट लाइन में हमने इनको रखा है चार्जेस को। ओके, आगे बोला गया है calculate the magnitude and nature of the charge capital Q such that the net force experienced by the charge Q is zero. Okay, so हमें बोला गया है कि हमें कैलकुलेट करना है किसका, मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना है एंड नेचर कैलकुलेट करना है किसका, चार्ज कैपिटल Q का, such that the net force experience by the charge Q is zero. Okay, so चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर हमसे हमें बोला गया है कि ये जो चार्जेस हैं इसका हमें क्या बताना है, नेचर बताना है। ओके, सो अगर नेचर की बात करते हैं तो इक्विलिब्रियम कंडीशन के लिए जो चार्ज प्लस फोर क्यू पर होगा वही चार्ज जो है कैसिस कैपिटल Q पर होगा। सो बोल सकते हैं charge on four Q and capital Q be the same for stable equilibrium condition. Stable equilibrium condition में तीनों charges four Q, Q and Q तीनों का चार्ज जो है वो क्या रहता है, सेम रहता है। ओके, सो मैं Q को भी इंक्लूड कर देता हूँ। Charge on Q, four Q and capital Q be the same for stable equilibrium condition. अब ये जो पोजीशन है वो किसकी, स्टेबल इक्विलिब्रियम की कंडीशन है। तो यहाँ पे फोर क्यू से Q पे लगने वाला जो फोर्स होगा ये क्या होगा, इक्वल होगा किसके, इस कैपिटल Q से Q पे लगने वाले फोर्स के। ओके, सो इस कंडीशन में फोर क्यू से जो फोर्स लग रहा है उसको हम एफ ए से डिनोट कर सकते हैं और इस कैपिटल Q से Q पे जो फोर्स लग रहा है इसको एफ बी से डिनोट कर सकते हैं। ओके, अब अगर हम देखें तो ये दोनों एफ ए और एफ बी आर इक्वल हैं एंड अपोजिट हैं। F B are equal and opposite to each other. So इस कंडीशन में क्या होगा, एफ ऑफ ए जो है वो इक्वल हो जाएगा किसके, एफ ऑफ बी के। तो हम सिंपली इसको अब लिख सकते हैं कितना, ये हो जाएगा के क्यू वन की जगह पे हम फोर क्यू रख सकते हैं और क्यू की जगह पे क्यू और आर स्क्वायर की जगह पे, क्योंकि फोर क्यू से क्यू तक का डिस्टेंस एक्स बाई टू है तो एक्स बाई टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। ये इक्वल होगा के इस कैपिटल क्यू इंटू इस Q divided by x by two, क्योंकि इस कैपिटल क्यू से क्यू तक का भी जो डिस्टेंस होगा वो एक्स बाई टू ही होगा, क्योंकि इस टोटल डिस्टेंस फोर क्यू से क्यू तक का एक्स गिवन है तो ये भी डिस्टेंस पे हमारा एक्स बाई टू के इक्वल होगा। तो ये हो गया, यहाँ से एक्स बाई टू का स्क्वायर एक्स बाई टू के स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, के से के कैंसिल हो जाएगा, क्यू से क्यू कैंसिल हो जाएगा। जो रिमेनिंग टर्म हमारे पास बची वो क्या है, Q equal to four Q. Okay, so इस कंडीशन में क्यू का जो मैग्नीट्यूड होगा वो इक्वल होगा किसके, फोर क्यू के इक्वल होगा। Okay, thanks to all of you, have a nice day.